Hello everyone, welcome to my channel. मैं हूँ priyanka. आशा करती हूँ आप सब ठीक हो, सेफ हो। तो आज है मंडे और मैं अभी लंच भी कर लिया। तो अभी 2:30 बज गया है। तो मैं सोच रही थी कुछ स्वीट बनाते हैं। तो आज मैं बना रही हूँ Bread rasmalai. ये बनाना बहुत ही इजी है और बहुत ही टेस्टी बनता है। तो चलिए इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
तो Bread rasmalai बनाने क्या क्या चाहिए बताती हूँ। मैंने यहाँ पे 1 लीटर फुल फैट मिल्क ले लिया है, नॉर्मल मिल्क। Then यहाँ पे कैशूनट को मैंने चॉप पीसेस में कट कर लिया है। मैंने 10 कैशूनट लिया है एंड मैंने 8 पीसेस आमंड लिया है, उसको भी मैंने काट लिया है। एंड मैं यहाँ पे 2 पिंच केसर ऐड करूँगी, यानी कि जाफरान, तो वो मैंने ले लिया है। एंड आप चाहे तो पेस्ता भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, मैंने नहीं किया। और यहाँ पे मैंने 4 स्लाइसेस वाइट ब्रेड ले लिया है। अब इसमें ब्राउन ब्रेड मत यूज़ कीजिएगा। तो अभी मैंने पैन भी चढ़ा दिया है। तो अभी ऑयल मैं मिल्क डालूँगी। तो मिल्क को ऐसे ही बॉयल करना है, जब तक ना मिल्क पे उबाल आ जाए तब तक इसको हाई फ्लेम में कुक करना है। तो देखिए इसी तरह से इसको हाई फ्लेम में कुक करना है। तो मिल्क देखिए उबाल आ गया है। अभी इसको लो फ्लेम में कुक करना है जब तक ना मिल्क हाफ लीटर ना हो जाए। तो इसी तरह से मलाई जब साइड में आ जाएगा उसको भी मिल्क के साथ मिला देना है। देखिए मेरा अच्छे से मिल्क को कुक कर रही हूँ मैं। Then मैं यहाँ पे जब हाफ लीटर हो जाएगा तब मैं यहाँ पे ड्राई जो कैशूनट एंड ये आमंड को मैं ऐड करूँगी। तो देखिए मैंने ऐड कर रही हूँ। Then मैं यहाँ पे शुगर भी ऐड कर दूँगी एंड केसर को भी ऐड कर दूँगी। तो मैंने इसको हाफ हाफ करके ऐड कर रही हूँ क्योंकि मैं लास्ट में थोड़ा सा गार्निश करूँगी। Then मैं यहाँ पे शुगर भी ऐड कर दूँगी। मैंने उस टाइम दिखाना भूल गई थी, तो सॉरी फॉर that. मैंने यहाँ पे 60 ग्राम शुगर ऐड किया है। आप चाहे तो जितना आप स्वीट पसंद करते हैं उसी हिसाब से शुगर डालिएगा। मैंने यहाँ पे केसर भी ऐड कर दिया है। तो then इसको ऐसे ही लो टू मीडियम फ्लेम में कुक करना है जब तक ना मिल्क और भी थिक ना हो जाए। तो देखिए केसर के वजह से मिल्क में थोड़ा कलर भी आ गया है और मिल्क थोड़ा सा थिक भी हो गया है। इसको और भी थिक करना है, इसको मलाई बनाना है ऐसे थोड़ा थिक करके।
तो देखिए ये मलाई बन गया है, मलाई बन गया है। अभी इस जब थोड़ा ठंड करना है इसको, ठंड हो जाने के बाद ये और भी थोड़ा ठीक हो जाएगा। तो मेरा मलाई रेडी हो गया है। अभी मैं गैस फ्लेम को बंद करके थोड़ा सा ठंड करूँगी। देखिए ठंड हो जाने के बाद ठीक हो गया है। अभी मैं ब्रेड को भी ऐसे जो मैं तैयार कर लूँगी जैसे करना है मुझे। देखिए कितना कंसिस्टेंसी अच्छा हो गया है। तो इसी तरह से मैं ब्रेड को कट कर लूँगी। मैंने यहाँ पे चॉपिंग बोर्ड ले लिया है एंड मैं ये इसमें स्टील का ग्लास यूज़ करूँगी। ऐसे राउंड शेप में मैंने ब्रेड को कट करूँगी। तो देखिए इसी तरह से इसको कट करना है। आप चाहे तो कुछ भी साइज शेप दे सकते हैं, मैं राउंड शेप दिया है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो इसी तरह से मैंने 4 ब्रेड को ऐसे कट कर लूँगी। तो देखिए मेरा 4 मैंने कर लिया है। अभी मैं मलाई के ऊपर इसको ऐड करूँगी। मलाई को एकदम गर्म भी नहीं करना है और एकदम कूल भी नहीं करना है, मीडियम इसको गर्म रखना है। और जैसे इस तरह से थोड़ा सा ध्यान से इसको करना है जैसे वो टूट ना जाए ब्रेड। इसी तरह से मैं ऐसे स्प्रेड करना है और मलाई अच्छे तरह से ब्रेड के अंदर आ जाएगा। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इसी तरह से मैं फ्यू सेकेंड ऐसे ही रखूँगी, then इसको उठा लूँगी। तो मेरा हो गया है, अब मैं इसको उठा रही हूँ। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो इसी तरह से मैं और भी 2 ब्रेड को मैं इसी तरह से सेम प्रोसेस में मैं कर लूँगी।
देखिए कितना अच्छे से मैं हो गया है मेरा ब्रेड मलाई। तो अभी इसमें इसका ऊपर मैं थोड़ा सा गार्निश करूँगी, जो ड्राई आमंड को और कैशू नट को मैं ऐड करूँगी एंड थोड़ा सा केसर के साथ इसको गार्निश करूँगी। देखिए बन गया मेरा Bread rasmalai. बहुत ही yammy बना था ये गाइस, इसको ज़रूर ट्राई करना। आपको देख के लग रहा है ये बहुत ही yammy बना है।
तो कैसा लगा मेरी ये Bread rasmalai? बहुत yammy बना है गाइस, इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मैं जिस तरह से बनाई हूँ उसी तरह से ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। और इसको ट्राई करने के बाद इसको 2 आवर्स के लिए फ्रिज में रख देना है, तो वो और भी मज़ा आएगा खाने में। तो मैं अभी इसको फ्रिज में रख दूंगी और मैं जिस तरह से बनाई हूँ ठीक उसी तरह से आप ट्राई करके फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा ये आपको कैसा लगा। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक एंड शेयर भी करना मत भूलिएगा। तो मैं फिर मिलती हूँ कोई और रेसिपी के साथ, कोई और वीडियो के साथ। तब तक के लिए be positive, stay safe and love your life.